अगर तुमसे कोई कहे, कल्पना करो, पृथ्वी सामान्यतः अंतरिक्ष से कैसी दिखती है तो संभवतः तुम कल्पना करोगे उस नीले कंचे जैसी दिखने वाली पृथ्वी की सुप्रसिद्ध तस्वीर की, जो अपोलो 17 अंतरिक्ष यान के यात्रियों ने 1972 में चाँद की यात्रा के दौरान ली थी। पर 380 करोड़ वर्ष पूर्व एक सामान्य दिन पर पृथ्वी बिल्कुल भी ऐसी नहीं दिखती थी। तब सौरमंडल के ग्रह अपनी कक्षाओं में दृढ़ हुए ही थे। क्षुद्रग्रहों की बमबारी, हैवी बम्बार्डमेंट, जिसने आंतरिक ग्रहों में तबाही मचाई हुई थी, बस समाप्त ही हुई थी। पृथ्वी की भूपटल की परत ठंडी हो जमनी शुरू हुई थी, पर अब भी इसमें काफ़ी ज्वालामुखी गतिविधि जारी थी। पृथ्वी के वायुमंडल में अभी मुक्त ऑक्सीजन मौजूद नहीं थी और पृथ्वी का वायुमंडल अभी अधिकतर carbon dioxide, nitrogen, methane gas और जल वाष्प का बना था। हमने पिछले प्रकरण सौरमंडल और प्राचीन पृथ्वी के वायुमंडल का गठन में कहानी को यहाँ छोड़ा था, परंतु इससे पहले कि हम बात करें पृथ्वी में सजीव वस्तुओं के सृजन और जो असाधारण परिवर्तन पृथ्वी पर इसके आगे हुए थे, हम लेते हैं एक छोटा सा मोड़ और नज़र डालते हैं पृथ्वी पर जीवन सृजन से संबंधित जैव रसायन बायोकेमिस्ट्री के कुछ बुनियादी तथ्यों पर। सजीव होने की सबसे सरल परिभाषा है एक जीव की प्रजनन और पर्यावरण से तालमेल बैठाने की क्षमता। पृथ्वी पर उपस्थित सभी जीव, चाहे वो वनस्पति हो या प्राणी, इन सभी की रचना हुई है कोशिकाओं से, जो जीवन का मूलतः स्रोत हैं। इनका प्रजनन होता है कोशिका विभाजन से और ये अपने परिवेश से संबंध बनाती हैं ऊर्जा और रसायनों के आदान प्रदान से। कोशिकाएँ दो प्रकार की होती हैं, सरल कोशिकाएँ या प्रोकैरियोट्स और जटिल कोशिकाएँ या यूकैरियोट्स। प्राणियों और वनस्पति में यूकैरियोटिक कोशिकाओं के अलग अलग समूह मिलकर उस जीव में भिन्न प्रकार के अंगों, ऑर्गन्स का कार्य करते हैं। कोशिकाओं के यह संग्रह बहुकोशीय जटिल जैविक वस्तुओं की रचना करते हैं जो आज हम अपने चारों ओर देखते हैं। हम मनुष्य, जीव जंतु, वनस्पति और फफूंद, फंगस। सरल जैविक वस्तुएँ जैसे जीवाणु या बैक्टीरिया एक प्रोकैरियोटिक कोशिका से बने हैं और चरम वातावरण में भी जीवित रह सकते हैं। ये बैक्टीरिया पृथ्वी पर उभरने वाली सबसे पहली सजीव वस्तु थे। हम एक बैक्टीरिया को अपनी आँखों से नहीं देख सकते, परंतु आज भी सभी बैक्टीरिया मिलकर पृथ्वी पर सबसे अधिक जैव संहति, बायोमास रखते हैं। अब हम इस कोशिका जीव विज्ञान को इसके अंतर्निहित रसायन शास्त्र में विभाजित कर देते हैं। कोशिका गठन, सेल फॉर्मेशन, कोशिका विभाजन, सेल डिवीजन और कोशिका ऊर्जा विनिमय, सेल्यूलर एनर्जी एक्सचेंजेस के चार बुनियादी यौगिक कंपाउंड्स हैं amino acid, nucleic acid, carbohydrates और लिपिड्स।
कोशिकाओं में हर विशिष्ट कार्य को करने के लिए इन चारों यौगिकों की ज़रूरत पड़ती है और यह यौगिक बने हैं कार्बन परमाणुओं की लंबी श्रृंखला से जो आबंधित होते हैं जीवन के पाँच अन्य प्राथमिक तत्वों के साथ, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फास्फोरस और सल्फ़र। जीवन के इन छह प्राथमिक तत्वों के अलावा आवर्त सारणी, पीरियोडिक टेबल में पाए जाने वाले बानवे प्राकृतिक तत्वों में से 19 तत्व जैविक वस्तुओं में अल्प मात्रा में पाए जाते हैं। पृथ्वी पर पाए जाने वाली जैविक वस्तुओं को कार्बन आधारित जीवन इसीलिए कहते हैं क्योंकि कार्बन के परमाणु मौलिक तत्व हैं उन यौगिकों के जिन पर सभी जैविक वस्तुओं का निर्माण आधारित है। ये देखने के लिए कि कार्बन परमाणुओं की श्रृंखला कैसे बनती है और मूल तत्व इससे कैसे आबंधित होते हैं, हम एक नज़र डालते हैं सबसे सरल एमिनो एसिड पर, जिसका नाम है एलानाइन। एलानाइन बना है कार्बन परमाणुओं की एक श्रृंखला से जो जुड़ी हैं एमाइन संग्रह NH2, कार्बोक्साइल संग्रह COOH और आर निशान से दर्शाए एक खुले खंड से जिससे अन्य संग्रह जुड़कर जीवन संबंधित एक बड़े यौगिक की रचना करते हैं। अब हम वापस चलते हैं पृथ्वी पर आज से 380 करोड़ वर्ष पूर्व। जैसे जैसे पृथ्वी का धरातल ठंडा हुआ, वायुमंडल में उपस्थित पानी संघनित कंडेंस हो पृथ्वी पर बरसने लगा। इस बरसात से बने महासागर और झीलें। वातावरण में उपस्थित यौगिक जिनमें जीवन उत्पन्न करने वाले तत्व मौजूद थे, इन महासागरों में बहती पानी की धाराओं के द्वारा लाए गए ज्वालामुखियों के भूराल से मिश्रित होने लगे। इस सम्मिश्रण से ये महासागर बन गए ऐसे पूर्व जैविक ताल, प्रीबायोटिक पूल्स, जहाँ भिन्न प्रकार के रसायन और यौगिक लगातार बन रहे थे, फिर टूट रहे थे और पुनः अलग अलग संयोजनों में जुड़ रहे थे। उन्नीस में यूरी मिलर द्वारा किए गए प्रसिद्ध प्रयोग ने साबित कर दिया था कि अमीनो एसिड, जो जैसा हमने पहले देखा जीवन के मौलिक यौगिकों में एक यौगिक है, इन अमीनो एसिड्स का सृजन पृथ्वी पर 380 करोड़ वर्ष पूर्व उपस्थित परिस्थितियों में सहज हो जाता है। वैज्ञानिक अभी नहीं जानते कि खास किस प्रक्रिया से इन तैरते तत्वों और यौगिकों से पहली प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं का सृजन हुआ, पर आज यह माना जाता है कि जीवन सबसे पहले उत्पन्न हुआ पूर्व जैविक महासागरों, प्रीबायोटिक ओशंस में, क्योंकि पानी एक बहुत ही उम्दा माध्यम है जहाँ भिन्न तैरते यौगिक एक दूसरे के साथ आसानी से प्रतिक्रिया कर सकते हैं। हम नहीं जानते कि इन प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया का सृजन पूर्व जैविक महासागरों में हिंसक तूफानी बिजली के गिरने के कारण हुई रासायनिक प्रतिक्रियाओं से हुआ या इन पूर्व जैविक महासागरों के अंदर निहित ज्वालामुखियों से निकलती गैस से हुई रासायनिक प्रतिक्रियाओं के कारण हुआ या किसी अन्य अभी अज्ञात प्रतिक्रियाओं के कारण हुआ। पर हम इतना ज़रूर जानते हैं कि पहली प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया का सृजन हुआ था आज से 420 से 350 करोड़ वर्षों के बीच।
ये सबसे पहली प्रोकैरियोटिक कोशिकाएँ, जिनको अंतिम वैश्विक आम पूर्वज, लास्ट यूनिवर्सल कॉमन एंसेस्टर या लूका कहते हैं, जीवन वृक्ष, ट्री ऑफ़ लाइफ की नींव हैं। पृथ्वी पर पाई जाने वाली सभी जैविक वस्तुओं का जन्म इन्हीं कोशिकाओं से हुआ है। अगले 150 से 200 करोड़ वर्षों में इन पहले बैक्टीरिया से अन्य प्रकार के बैक्टीरिया उत्पन्न हुए। इन अन्य बैक्टीरिया में एक था साइनोबैक्टीरिया, जिसने प्रकाश संश्लेषण, फोटोसिंथेसिस की रासायनिक प्रतिक्रिया को विकसित किया। प्रकाश संश्लेषण की प्रतिक्रिया सौर ऊर्जा का इस्तेमाल कर वातावरण में मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड को ऑक्सीजन में परिवर्तित कर देती है। कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि साइनोबैक्टीरिया आज से 350 करोड़ वर्ष पूर्व भी पृथ्वी पर मौजूद थे, क्योंकि उनकी उपस्थिति का प्रमाण मिलता है उत्तरी अमेरिका, ग्रीनलैंड और पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में पाए गए स्ट्रोमेटोलाइट सूक्ष्म जीवाश्म माइक्रोफॉसिल्स में। वातावरण में मुक्त ऑक्सीजन का विसर्जन, जिसका कुछ श्रेय जाता है साइनोबैक्टीरिया को, कारण बना पृथ्वी में घटित परिवर्तन अनुक्रम के अगले कुछ चरणों का। वातावरण में बढ़ती मुक्त ऑक्सीजन संकेंद्रण के चरण को ग्रेट ऑक्सीडेशन इवेंट कहते हैं, जिसकी शुरुआत हुई लगभग 240 करोड़ वर्ष पूर्व, और आज मुक्त ऑक्सीजन वातावरण का 21 प्रतिशत भाग बन चुकी है। ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड से कहीं ज़्यादा प्रतिक्रियाशील है और इस कारण ऑक्सीजन ने वातावरण में मौजूद कई अन्य गैसों को लुप्त कर दिया और ऑक्सीकरण, ऑक्सीडेशन की प्रतिक्रिया ने महासागरों से लोहे को हटा दिया। ऑक्सीकरण की प्रतिक्रिया के सह उत्पाद या तो भूमि में मिल गए या महासागरों के तल में जमा हो गए और आज हमें इनका प्रमाण मिलता है भूगर्भीय शिलाओं के रिकॉर्ड में। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन की मात्रा कम हो जाने के कारण वायुमंडल ज़्यादा पारदर्शी बन गया और इससे हुए उल्टे ग्रीन हाउस प्रभाव, रिवर्स ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट ने पृथ्वी के औसत तापमान को कम कर दिया। अंततः वायुमंडल में अधिक मात्रा में उपस्थित मुक्त ऑक्सीजन ने मुमकिन किया ज़्यादा ऊर्जा कुशल सवायु प्रतिक्रियाओं, एनर्जी एफिशिएंट एरोबिक रिएक्शंस को, जिन्होंने संभव किया पृथ्वी पर बड़ी जैविक वस्तुओं का ज़्यादा तेज विकास। हमारी कहानी अब यूकैरियोटिक बहुकोशीय जीवन की विकसित होने की कगार पर खड़ी है, जो आज से केवल 200 करोड़ वर्ष पूर्व शुरू हुआ था और अब पृथ्वी का रूप काफी आज के समान हो चुका है।